किस ग्रह की आपको महादशा चल रही है? जाहिर सी बात है, सूर्य से लेकर केतु पर्यंत इन्हीं नवग्रहों में से किसी न किसी ग्रह की महादशा आपको चल रही होगी। हो सकता है वो ग्रह आपकी जन्म कुंडली में कारक न हो, परंतु ज्योतिष शास्त्र का एक तर्क है कि जिस ग्रह की महादशा चल रही हो उस ग्रह की अगर हम दिशा में चले जाएं या दिशा में जाएं तो हमें विशेष लाभ प्राप्त हो सकता है। अब सवाल उठता है कि लाभ किस मायने में? हर कोई लाभ का अपेक्षा, लाभ की अपेक्षा नहीं कर रहा है। जो विद्यार्थी हैं उन्हें लाभ से कोई मतलब नहीं, तो आपको भी लाभ हो सकता है, शिक्षा का लाभ। अब सवाल उठता है कि जो लोग नौकरी पेशा हैं वो उदाहरण से समझिए, अगर आप सरकारी नौकरी में हैं और आपको राहु की महादशा चल रही है, राहु की महादशा एक दो साल की नहीं अट्ठारह साल की होती है, और अगर आपकी नौकरी में बदलाव यानी ट्रांसफर होता है और आपके प्रयत्नों से ट्रांसफर हो सकता है, तो आप राहु के, राहु की दिशा में अपना ट्रांसफर करा लीजिए। अब राहु की दिशा है नैऋत्य कोण, तो नैऋ-, तो नैऋत्य कोण में अब सवाल यह उठता है कि नैऋत्य कोण एक जगह विशेष पर हो सकता है जाने का मौका न मिले, तो दक्षिण और पश्चिम इससे जुड़ा जितना भी भाग है, इस भाग की तरफ आपकी अगर नौकरी जाएगी, इधर आपका ट्रांसफर होगा तो आपके लिए फायदेमंद स्थिति बनेगी। मैं प्रत्येक ग्रह की आपको दिशा बता देता हूं। सूर्य की महादशा अगर आपको चल रही है तो आप पूर्व दिशा की ओर जाइए। ये सबके लिए है, नौकरी करने वाले, व्यापारी के लिए, विद्यार्थी के लिए, इस दिशा से आपको विशेष लाभ रहेगा। चंद्रमा की महादशा चल रही है तो वायव्य कोण की ओर जाइए। ये कहां होता है तो आपको पता है, पश्चिम और उत्तर के मध्य का जो कोना है, जगह है, उसी को वायव्य कोण कहते हैं। तो इसका मतलब केवल एक जगह विशेष उत्तर पश्चिम का कोना नहीं, आप इधर का जो क्षेत्र है उत्तर पश्चिम का, इसमें कहीं भी आप आगे बढ़िए आपको लाभ मिलेगा। मंगल की महादशा है तो दक्षिण दिशा, बुध की महादशा है तो उत्तर दिशा, गुरु की महादशा है तो ईशान कोण। ईशान कोण जानते हैं आप, उत्तर और पूरब का कोना। अब सवाल उठता है केवल इसी जगह पर नहीं, उत्तर और पूर्व दोनों ही क्षेत्रों में आप जा सकते हैं। शुक्र की महादशा चल रही है तो आग्नेय कोण की ओर जाइए, यानी दक्षिण पूर्व की ओर। आग्नेय कोण इन्हीं के मध्य है, दक्षिण पूर्व के मध्य आग्नेय कोण है, तो इस दिशा की ओर आगे बढ़िए तो आपको विशेष फायदा मिलेगा। शनि की महादशा चल रही है तो आपको पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए, और राहु केतु की महादशा है तो नैऋत्य कोण की ओर।
अब मिला जुला करके आप विद्यार्थी हैं और मान लीजिए शिक्षा का विशेष काल है आपका, तो इन्हीं क्षेत्रों में जिसकी महादशा चल रही है उस ग्रह की दिशा की ओर अगर आप बढ़ें तो आपके शिक्षा के क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। व्यापारी हैं, व्यापार करना चाहते हैं तो इन्हीं दिशाओं में आगे बढ़िए, आपको विशेष लाभ मिलेगा। अर्थात अगर वो ग्रह कारक नहीं भी है तब भी आप उस ग्रह की दिशा में बढ़कर लाभ पा सकते हैं।